हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप खुश हैं, स्वस्थ हैं और मस्त हैं। और मैं Sarla intuitive tarot reader, और मैं आज फिर से आ, दो दिन मैंने वीडियो अपलोड नहीं की, उसके लिए सॉरी। मैं <laughs> बाहर गई थी फंक्शन में, ओके, और उसके लिए सॉरी। और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। और मैं फिर से एक रीडिंग लेके आई हूँ और आज मैं करने वाली हूँ collective reading ही करूँगी मैं यहाँ पर, आ, क्योंकि मुझे ऐसा फील हो रहा है कि किसी को अर्जेंट यहाँ पर ज़रूरी, क्योंकि आज मैं वीडियो भी जल्दी अपलोड कर रही हूँ यहाँ पर। ओके, पता नहीं क्यों इंट्यूशन मुझे ऐसा आ रहा है, तो यहाँ पर मैं collective reading करूँगी और यूनिवर्स की तरफ से ही मैसेज लूँगी मैं यहाँ पर। ओके, और टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, collective reading है, आप इसको कभी भी देख सकते हो। जनरल रीडिंग है तो हो सकता है पूरी रीडिंग आपसे रेजोनेट हो जाए, हो सकता है कुछ कुछ मैसेज आपसे रेजोनेट हो जाए। आ, किसी को मुझे यहाँ पर आ, ऐसा लग रहा है जैसे कोई बहुत ज़्यादा रो रहा है, अंदर से कुछ ऐसा फील हो रहा है मुझे, पता नहीं क्यों। आ, तो बी हैप्पी, खुश रहें आप, ठीक है। और ईश्वर सभी के साथ होते हैं, यूनिवर्स सभी के साथ होते हैं, वो सब अच्छा करते हैं। अगर कुछ अच्छा नहीं है तो इसके पीछे ज़रूर उसका रीज़न है, उसको उसको वो बाद में जाकर समझ में आती हैं चीज़ें। ओके, और तो और जिसे भी personal reading चाहिए, मैंने अपना whatsapp <laughs> number भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। तो मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ यहाँ पर, ठीक है। और यूनिवर्स अर्जेंट में क्या मैसेज देना चाहते हैं, अर्जेंट अर्जेंट मैसेज है यह आपके लिए। Okay, thank you universe, thank you so much. आप भी पॉजिटिव रहें और मैं हर वीडियोस में बोलती हूँ, आप जिससे भी जो कुछ भी डाउट्स होता है, आ, कुछ क्लियर करना चाहते हो, कुछ बताना चाहते हो, तो वो आप वीडियो के दौरान आप पूछ सकते हो। हो सकता है उसका आंसर आपको यस नो में आपको <coughs> मिल जाए वो। ओके, तो बिल्कुल पॉजिटिव रहना है आपको। यूनिवर्स क्या मैसेज है, यूनिवर्स क्या मैसेज है, thank you universe, thank you so much. मैं एकदम यहाँ पर पीस की और शांति की एनर्जी को महसूस कर रही हूँ, जैसे बहुत ज़्यादा कोई लाइट फील कर रहा है यहाँ पर। Thank you universe, thank you so much.
Okay, self worth first card है यहाँ पर। मैं सभी कार्ड एक साथ निकाल लेती हूँ, उसके बाद सर्विस, वेरी गुड, बहुत पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं आपके। जॉय, ये यूनिवर्स के मैसेज हैं आपके लिए। ओके, इन इनलाइटनमेंट। अब इससे ज़्यादा यूनिवर्स आपको मतलब किस किस बात से मुझे ऐसा लग रहा है आप परेशान हो रहे हो, किस बात से आप नाराज़ लग रहे हो, बैलेंस, क्योंकि वो तो यूनिवर्स तो यहाँ पर जो मैं एनर्जी को पिक कर रही हूँ वो तो आपको यहाँ पर यही बता रहे हैं कि वो हर वक्त आप ही के साथ रहते हैं, आपको खुश करना चाहते हैं, आपको आपको बैलेंस करना चाहते हैं। ग्रेटिट्यूड, आपको क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगी यहाँ पर। ओके, सबसे पहले आपको यूनिवर्स आपको मैसेज यहाँ पर यही देना चाहते हैं, अर्जेंट मैसेज है देखो यहाँ पर। ओके, <clears throat> वो ये आपको बताना चाहते हैं कि आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि बहुत जल्दबाजी में हो, किसी काम को करने में बहुत हड़बड़ाहट सी आपने कर रखी है अपने अंदर कि जल्दी से मुझे कोई चीज़ आ, कुछ सक्सेस मिल जाए, या जिस चीज़ को मैं अचीव करना चाहता हूँ, या जिस आ, मतलब एक आपका कोई ड्रीम है, आपका कोई सपना है और जो आपको अंदर से खुश करेगा, हैप्पी करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले मैसेज आपके लिए यही है कि यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं कि पहली बात तो ये कि आप जो कर रहे हो अपने सपने के लिए, अपना जो भी सोचा है कि मुझे ये अचीव करना है, वो आप बस उस पर फोकस आपको लगा कर रखने की ज़रूरत है और पेशेंस आपको रखने की ज़रूरत है, क्योंकि वो आपकी डेस्टिनी में लिखा है, वो आपको जो मांग रहे हो ईश्वर से, यूनिवर्स से, वो आपको ज़रूर मिलेगा। बस आपको करना क्या है कि आपको उस पर फोकस बना कर रखने की ज़रूरत है और आप बिल्कुल सही रास्ते पर हो, ठीक है। और आपको बोला यही जा रहा है कि आप थोड़ा सा बैलेंस बनाओ, ठीक है, बैलेंस बनाने की ज़रूरत है आपको। देखो, जब जब आप अपने रास्ते से भटकोगे, जब जब आप अपनी इंट्यूशन से भटकोगे, जब जब आप अपने आप पर विश्वास नहीं करोगे, वहाँ आपका बैलेंस डगमगा जाएगा, ठीक है। यूनिवर्स आपको ये भी बताना चाहते हैं कि वो हमेशा आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आपके साथ है। जब जब आप उनसे हेल्प मांगोगे, जब जब आप उनसे कोई भी प्रेयर करोगे, प्रार्थना करोगे, वो एट ए टाइम वहाँ पर आपको ऐसा फील होगा कि हाँ, कोई शक्ति है जो मुझे सुन रही है और मुझे सही रास्ता दिखा रही है और उस रास्ता, वो रास्ता मेरे लिए बहुत बेहतर है, ठीक है। तो यूनिवर्स आपको सबसे पहले मैसेज यहाँ पर यही देना चाहता है, क्योंकि पेशेंस का कार्ड निकला चुका है यहाँ पर, पेशेंस रखने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। पेशेंस किस चीज़ के लिए रखने के लिए बोला जा रहा है? आपका जो सपना है, ठीक है, जो कर रहे हो बहुत बेहतर कर रहे हो, बहुत अच्छा कर रहे हो, और पेशेंस रखो, आपको वो खुशी भी मिलेगी, ठीक है। आप वो उस आपका यूनिवर्स तो सपोर्ट कर ही रहे हैं, ठीक है, वो खुशी मिलेगी। और वो खुशी आपको कहाँ से मिलेगी? जो आपका, जो कहते हैं ना कि जब हम अंदर से खुश होते हैं, हम अंदर से हैप्पी होते हैं कि एक्चुअल में आपको करना क्या है, ठीक है, आपकी दिली तमन्ना क्या है, आपका मन क्या कहता है, आपकी, अ, सोल क्या कहती है। यहाँ पर यूनिवर्स चाहता है कि आप बस पेशेंस रखो, आपकी जो डेस्टिनी में लिखा है, जो भी विश है यहाँ पर, बस उस पर कहते हैं ना, उसको, अ, उस, उस रास्ते से भटको मत आप, क्योंकि आपको बिल्कुल बहुत जल्दी आप किसी चीज़ को, किसी सक्सेस को, किसी ग्रोथ को आप अचीव यहाँ पर करने वाले हो। बस आपको बैलेंस यहाँ पर बनाने की ज़रूरत है। और यूनिवर्स आपको यहाँ पर ये भी मैसेज दे रहे हैं कि आप बहुत बैलेंस हो, बैलेंस बनाकर रखोगे और बैलेंस की एनर्जी में रहोगे तो उस पोजीशन को भी आप बहुत जल्दी अचीव कर लोगे जिसको आप सोच विचार कर रहे हो, जिसका आपको इंतज़ार है। मुझे ऐसा लग रहा है काफ़ी टाइम से आप इंतज़ार कर रहे हो किसी, किसी एक, मुझे ऐसा लग रहा है जॉब का इंतज़ार कर रहे हो, कोई Spiritual Journey में तो बहुत जल्दी कुछ ना कुछ अचीव यहाँ पर करना चाहता है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि डेफिनेटली आप अपनी मंजिल तक पहुँचोगे, खुश भी रहोगे, हैप्पी भी रहोगे, क्योंकि आप प्रकाश के रास्ते पर हो, ठीक है। आपको सही रास्ता दिखाया जा रहा है, सही गाइडलाइंस आपको दी जा रही है और आपको करना क्या है, बस पेशेंस आपको बनाकर रखने की ज़रूरत है, बैलेंस आपको बनाने की रखने की ज़रूरत है और ग्रेटिट्यूड, ग्रेटिट्यूड आपको पे ज़रूर यहाँ पर करना है, ओके। जो यहाँ पर है यूनिवर्स आपको सिर्फ यही बताना चाहते हैं, बैलेंस रहो, ग्रेटिट्यूड पे करना है जो भी आ रहा है, क्योंकि बहुत जल्दी आप किसी सक्सेस को आप अचीव करने वाले हो, ठीक है। ये करियर में भी देख रही हूँ, आपकी कोई विश है शायद, आ, विश मुझे यहाँ पर कुछ ऐसी लग रही है कि किसी को जैसे, आ, किसी के मन में जैसे दया भावना होती है, किसी का अपना खुद का, खुद का यहाँ पर कुछ नया क्रिएट करना, जैसे सेवा भावना करना, सेवा करना यहाँ पर, किसी की हेल्प कर देना यहाँ पर, ठीक है। तो यूनिवर्स कहीं ना कहीं आपके लाइफ पर्पस से भी जोड़ रहे हैं और आपके ड्रीम्स से भी आपको जोड़ रहे हैं, जिससे आपको एक्चुअल में खुशी क्या होती है उस खुशी को आप फील कर सको। उस खुशी में कहते हैं ना झूम जाना, नाचना, मतलब अपने आप से जुड़ जाना यहाँ पर, वो खुशी आपको यूनिवर्स बहुत जल्दी आपको देने वाले हैं। पेशेंस का कार्ड है, बस धैर्य बनाकर रखना है, ठीक है। जितना ज़्यादा आपने पेशेंस रखा हुआ है, पेशेंस भी रखोगे, बहुत जल्दी आपको यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स, यूनिवर्स का रास्ता, मुझे ऐसा लग रहा है ना एंजल्स के आप बहुत ज़्यादा निकट हो, यूनिवर्स एंजल्स आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, एक छोटे बच्चे की तरह हमेशा आपको गाइड करते हैं, ठीक है। और पता है आपको बोला यही जा रहा है कि जितना ज़्यादा आप अपनी इंट्यूशन को सुनोगे, अपने ऊपर फेथ करोगे, अपने ऊपर विश्वास करोगे, ठीक है, और बैलेंस कर पाओगे, आपकी इंट्यूशन, आपकी अंतरात्मा आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर गाइड कर रही है। सिर्फ उसके ऊपर विश्वास करना है, ठीक है। इनर वॉइस को सुनो, उसको महसूस करो, वो आपको डेफिनेटली सही रास्ता वही दिखाएगी आपको। यूनिवर्स आपको यहाँ पर यही बताना चाहते हैं कि जब जब आप अपनी अंतरात्मा की सुनोगे, क्योंकि यूनिवर्स आपको मैसेज कहाँ से देगा, आपको अपनी इंट्यूशन के थ्रू देगा, और आपको उसी के ऊपर विश्वास करना है। और आप फिर देखोगे कि आप बहुत जल्दी आप अपने सपने को, अपने ड्रीम्स को और जो अचीव करना चाहते हो उसके आप बहुत नज़दीक पहुँच गए हो। एक बिलीफ सिस्टम, एक कॉन्फिडेंस आपका आपको आता हुआ नज़र आएगा यहाँ पर, ठीक है। आपका सोलर प्लेक्सस चक्र बहुत एक्टिव है, बहुत बैलेंस है, ठीक है। और कहीं ना कहीं आपको बोला यही जा रहा है कि थोड़ा सा अपना आ, आपको थोड़ा सा मौन में रहने की ज़रूरत है, ठीक है। और आपका जो मन की बातों को कह नहीं पाते हो, जो मन की बातों को खुल के आ, मतलब एक कहते हैं ना, हम अपनी दिल की बातों को सामने रख देते हैं तो हम कितना खुश हो जाते हैं कि हाँ फाइनली जो इस चीज़ का हम इंतज़ार कर रहे थे, ठीक है, जिस चीज़ का हमें वेट था, वो चीज़ें हमें मिल गई हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर बोला ये जा रहा है कि खुशी एक्चुअल में कहाँ मिलती है, खुशी वहीं मिलती है जब हमारी कोई विश यहाँ पर पूरी हो जाती है, जिसे हम मतलब मन ही मन में करते रहते हैं, किसी के सामने नहीं बोल पाते हैं, ठीक है। तो यूनिवर्स का अर्जेंट मैसेज आपके लिए यहाँ पर यही है, आप सही रास्ते पर हो, बहुत जल्दी आप सक्सेस को आप यहाँ पर देखोगे, बहुत जल्दी आपको आ, किसी जॉब का भी ऑफर यहाँ पर मिलेगा जिसको लेकर आप बहुत ज़्यादा खुश होगे, हैप्पी होगे। और ग्रेटिट्यूड आपको ज़रूर पे करना है, क्योंकि यूनिवर्स आपको बैलेंस कर रहे हैं, आपको बैलेंस किया जा रहा है ताकि आप जल्दी से जल्दी आप अपनी मंजिल को, आ, अपने सपने को पूरा कर सको, ठीक है। जो अचीव करना चाहते हो उसे अचीव कर सको और खुश रह सको, हैप्पी रह सको। आप जिस काम को, जो भी जिस काम की तरफ आप जा रहे हो उसको उसमें दिल लगा के, मन लगा के आप अपनी एनर्जी को लगा सको। यहाँ पर कहते हैं ना, किसी काम को जब हम बहुत प्योरिटी के साथ करते हैं, फुल एनर्जी के साथ यहाँ पर करते हैं, तो वो हमें बहुत अंदर एक अलग सा सुकून हमें देता है। ओके, तो ये यूनिवर्स के आपके मैसेज थे। मैं यहाँ पर आप टेरो से देखती हूँ। Thank you universe, thank you so much. इसका क्या अर्जेंट मैसेज है पाइल नंबर वन। ओके, इतना नहीं लूँगी मैं।
ये कार्ड्स बहुत स्लिप होते हैं। ओके, फाइव फोर वैंड्स। हम्म, ये कैरियर से रिलेटेड है भैया आपका। हम्म, the empress, okay, the star, yes. देखो यूनिवर्स आपकी कोई विश तो यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि आपको बोला ही जा रहा है सिर्फ अपने आप को बैलेंस बना कर रखो और बैलेंस भी हो आप यहाँ पर, ठीक है। आपके करियर में जो भी इश्यूज थे, जो भी प्रॉब्लम थी, जो भी कुछ भी आपकी लाइफ में जो कुछ भी इश्यूज चल रहे थे यहाँ पर, ठीक है, वो सब यहाँ पर सॉर्ट आउट होने वाले हैं, ठीक है। आप बस पेशेंस रखो और जो करते आ रहे हो उसे बैलेंस के साथ आप आगे बढ़ते रहो। सिर्फ आपको करना क्या है, अपने काम पर अपना फोकस लगाने की ज़रूरत है यहाँ पर, क्योंकि आप एम्प्रेस हो। यूनिवर्स आपको बता रहे हैं आप एम्प्रेस हो, आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो, आप बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक हो यहाँ पर। जितना ज़्यादा आप अपनी, अपनी एनर्जी को पॉजिटिविटी के साथ मतलब रखोगे, अपने आप में पॉजिटिविटी रखोगे, उतना ही ज़्यादा आप बैलेंस रहोगे, ठीक है। द स्टार का कार्ड यहाँ पर यही बता रही है, होप को बता रहा है, ये विश को बता रहा है, आपके चक्रास को बैलेंस को बता रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो आपकी कोई विश तो यूनिवर्स पूरी करने वाले हैं यहाँ पर। जो होप आपने लगा रखी है, जो उम्मीद है ना, वही उम्मीद आपकी रंग लाएगी, ठीक है। यूनिवर्स आपको यहाँ बताए आप एक एम्प्रेस हो, मतलब अपने आप को किसी से आ, किसी से कम, मुझे ऐसा लग रहा है कंपेरिजन आप बहुत ज़्यादा कर रहे हो इस टाइम पे या कुछ और सिचुएशन में, तो कंपेरिजन नहीं करना है, ठीक है। सिर्फ आपको अपनी, आपके अंदर क्या है ऐसी चीज़ें, उस पर फोकस यहाँ पर करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप अपने आप को किसी और नज़रिए से देख रहे हो, यूनिवर्स आपको किसी और नज़रिए से देख रहा है यहाँ पर, ठीक है। एम्प्रेस क्या होता है कि वो बहुत एक, एक, मतलब एक ऐसी एनर्जी होती है उसके अंदर कि बहुत कुछ यहाँ पर क्रिएट यहाँ पर कर सकता है, वो तो करवा ही सकता है, उसके अंदर ऐसी पावर होती है कि वो दूसरों से भी काम करवा सकता है। कहते थे ना कि हर कोई किसी के कहने पर नहीं चल सकता, लेकिन आपके अंदर वो ऊर्जा है, वो एनर्जी है कि अगर आप बैलेंस रहते हो, खुश रहते हो, हैप्पी रहते हो, तो आप मतलब आप इजीली अपना काम बहुत अच्छे से निकलवा सकते हो, ठीक है। आपके पास सब कुछ है। यूनिवर्स आपको ये बताना चाहते हैं कि आपके पास आने वाले टाइम में, फ्यूचर में सब कुछ यहाँ पर रहने वाला है और आप उसके साथ इंजॉय भी करने वाले हो, ओके। बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो, आध्यात्मिक हो, तो अपनी ऊर्जा को बैलेंस रखो, ठीक है, और अपने आप पर विश्वास यहाँ पर रखो। हम्म एस ऑफ व्हील्स, Two of wheels, five four wheels. <laughs> देखो यहाँ पर एक जो मैं बता रही हूँ ना, करियर से रिलेटेड निकल रहा है, यहाँ पर हेल्थ से रिलेटेड ही निकल रहा है, ठीक है। तो आपकी विश थी कि मुझे कुछ करियर में कुछ जल्दी से जल्दी अचीव में हो जाए या मैं फाइनेंशियली कुछ स्टार्ट कर दूं जहां से मेरी कुछ अर्निंग स्टार्ट हो जाए यहाँ पर, ठीक है। एक कन्फ्यूज़न था, एक कन्फ्यूज़न था, एक दुविधा थी कि आपको क्या करना है, आपको अपनी एनर्जी कहाँ लगाने की ज़रूरत है, ठीक है। क्योंकि आप शायद अपना एक आपको दुविधा में थे, शायद आप समझ में नहीं आ रहे थे, तो बेफिक्रे हो जाओ यहाँ पर। यूनिवर्स आपको उस कन्फ्यूज़न से, उस दुविधा से आपको निकाल रहे हैं और एक्चुअल में आप हो कौन वो आपको वो बताया जाएगा, ठीक है। आपकी जो भी दिक्कत थी, जो भी परेशानी थी, जो भी डाउट्स थे, फाइनेंशियली के लो या हेल्थ वाइज के लो या करियर से रिलेटेड के लो, वो सब यहाँ पर आपके शॉर्ट आउट होने वाले हैं, जो भी आपकी लाइफ में चल रहा था। ओके, एक कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा मैं देख रही हूँ यहाँ पर आपके अंदर, एक कन्फ्यूज़न, आप खुद ही अपने ऊपर डाउट कर रहे हो, ठीक है। तो डाउट में तो आपको बिल्कुल जाना ही नहीं है, कंफ्यूज तो बिल्कुल होना ही नहीं है। दो चीज़ों में तो आपको मतलब होना ही नहीं है, और वो हो भी रहे हो तो आप मेडिटेशन करो, ध्यान करो और अपने आप को बैलेंस यहाँ पर करो। ओके, एंजल ऑफ लव जो मैं बोल रही हूँ, एंजल आपको बिल्कुल सपोर्ट कर रहे हैं, यूनिवर्स सपोर्ट कर रहा है आपको, आपके साथ है, आपको बैलेंस यहाँ पर कर रहा है, आप बिल्कुल भी अकेले नहीं हो। ओके, और वो आप उनके बहुत प्यारे बच्चे हो, कैसे बैलेंस करना है, आपको कैसे रास्ते पर लाना है, उनको अच्छी तरीके से पता है। स्ट्रॉन्ग वार्निंग, यस, आपको जो पास्ट में जो कुछ भी हो चुका है उस उस गणित में तो बिल्कुल भी नहीं जाना है आपको, क्योंकि ये टेन नंबर है। टेन नंबर आपका बता रहा है कि जो भी पास्ट में बिगड़ा था, फाइनेंशियली वीक थे या किसी के साथ कुछ इश्यूज थे, या आप अपने लाइफ पर्पस से नहीं जुड़ पा रहे थे, या आप लाइफ में कुछ कर नहीं पा रहे थे या बढ़ नहीं पा रहे थे आप, ठीक है, तो वो पास्ट था आपका। अब जो एनर्जी पास्ट में थी वो एनर्जी अब नहीं रहने वाली है आपकी, क्योंकि अब आपको बैलेंस कर रहा है यूनिवर्स, ठीक है। आपको आपकी जो आपका, आप इस अर्थ पर क्यों आए हो, उस उस रास्ते पर यूनिवर्स आपको खुद लेकर जा रहा है, और उसके लिए आपको ग्रेटिट्यूड, एक एक कहते हैं ना स्विच वर्ड है आपका, आभार व्यक्त करना। जरा सा भी कुछ भी कोई आपकी हेल्प करता है ना तो उसे थैंक यू आपको ज़रूर बोलना है, ठीक है।
मैसेज क्या है आपके लिए? हैप्पी फैमिली, यस डेफिनेटली। एक फिर मैं यहाँ पर बैलेंस देख रही हूँ। यूनिवर्स आपको यहाँ पर ये बता रहे हैं कि आपकी मतलब एक आपकी जब कहते हैं ना कि जब हम सही रास्ते पर होते हैं और हमारी डे बाय डे ग्रोथ होती रहती है और हम बहुत हैप्पी रहते हैं, बहुत खुश होते हैं, तो बहुत हम पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करते हैं, हम खुशियों को अट्रैक्ट करते हैं। तो यहाँ पर यूनिवर्स आपकी फैमिली में बहुत एक एक पीस देख रही हूँ, एक शांति देख रही हूँ और एक हैप्पी फैमिली भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ, जिस उस फैमिली में एक दूसरे की हेल्प करना और प्यार करना, इमोशनली सपोर्ट यहाँ पर मैं देख रही हूँ, ठीक है। और आपकी फैमिली में बहुत ज़्यादा मतलब बैलेंस एनर्जी मैं यहाँ पर देख रही हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि आपको यूनिवर्स बैलेंस कर रहा है। वुमन हो होल्डिंग अ हार्ट, यस। देखो यूनिवर्स को पता है कि आप कैसे पर्सन हो, ठीक है। आपको किसी को भी कुछ प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उनको पता है कि आप कौन हो। किसी के कुछ कहने से, किसी के कुछ करने से, किसी का कुछ नहीं, उसको जो भी कुछ आपके साथ गलत करता है ना, उसको पता नहीं है कि एक्चुअल में आप हो कौन, ठीक है। किसी के लिए मुझे इंट्यूटिवली मैसेज यहाँ पर मिल रहे हैं, ठीक है। आप मतलब एक आपका आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि पास्ट टाइम में आपके साथ कुछ गलत हुआ था, ठीक है। बहुत ज़्यादा जैसे गलत साइकिल से निकले थे, गलत समय से आप निकले थे, जहाँ पर बहुत ज़्यादा टूटे हो, बिखरे हो। यहाँ पर वो कहते हैं ना आ, अपने ऊपर विश्वास नहीं कर पाना, अपने आप को प्रूफ करना और कहीं ना कहीं अपनी खुशियों से बहुत ज़्यादा दूर हो जाना। तो यूनिवर्स आपको यहाँ पर यही बताना चाहते हैं कि वो एक समय था, वो एक दौर था, वो एक साइकिल थी जो कंप्लीट हुई है, यहाँ पर हुई है। अब आप कौन हो? एम्प्रेस हो आप। आपको वो हर चीज़ दी जा रही है जो यूनिवर्स आपको देना चाहता है और जिसे आप डिज़र्व यहाँ पर करते हो, ओके। एक बहुत ज़्यादा आप, जो मैं यहाँ पर इस कार्ड से भी देख रही थी, बहुत ज़्यादा इनोसेंट हो आप, प्योर हो, सच्चे हो यहाँ पर। और मैं एक बात बता दूँ, जो सच्चे होते हैं ना, उनको उन्हीं यूनिवर्स बहुत जल्दी उनको ठीक करने में ना, उस सोल को ठीक करने में, सही रास्ते ले जाने में उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जो ज़्यादा ज़िद्दी होते हैं, ज़्यादा जिन्हें आ, ऐसी ऐसे समय से गुजरना पड़ता है ना, तो वहाँ पर देखो कर, करना तो है यूनिवर्स को, अब कैसे करना है वो उनको पता है। किसी को टाइम किसी साइकिल में निकलने से ज़्यादा टाइम लग जाता, उसके पीछे भी बहुत सारे रीज़न है, क्योंकि उस सोल को बहुत कुछ लर्न करना होता है, उसे बहुत कुछ एक्सपीरियंस करने होते हैं, तभी उसे इतना समय लगता है। और कहीं कहीं बहुत ब्लॉकेज होते हैं, ठीक है। और कोई सोल ऐसी होती है जो इनोसेंट होती है, मासूम होती है, ऑलरेडी वो कुदरत से कनेक्ट होती है, लेकिन उसको बस एक पुश की ज़रूरत होती है, एक हेल्प की ज़रूरत होती है। तो आप भी उन्हीं में से हो, ठीक है, आपको सिर्फ यूनिवर्स को मतलब एक पुश की ज़रूरत थी। ऑलरेडी आप इतने थे, इतने प्योर थे, इतने सच्चे आध्यात्मिक थे कि आप शायद अपने लाइफ पर्पस से या अपनी जर्नी में भटक रहे थे। तो यूनिवर्स कहते हैं ना कि हाथ पकड़ के खींचना। कुछ घटनाएँ आपके साथ पास्ट में आ, हुई होंगी तो उसके पीछे भी एक रीज़न था यूनिवर्स का, ठीक है, क्योंकि आपको बताना था कि आप हो कौन, आपको करना क्या है यहाँ पर, ठीक है। आपके शायद जो भी थोड़े बहुत ब्लॉकेज थे वो यूनिवर्स ने दूर किए हैं आपके यहाँ पर, ठीक है। मैं यहाँ पर एंजल डेक से देखती हूँ यूनिवर्स का अर्जेंट मैसेज क्या है। Thank you universe, thank you so much. Okay, focus intention, yes मैं बोल रही हूँ ना, पूरी रीडिंग में यही निकल रहा है आपका। यूनिवर्स आप सोच रहे हो कि शायद कुछ इनबैलेंस हुआ है, तो बस थोड़ा सा मेडिटेशन कर लो, आप कुछ नहीं हो, आप बैलेंस हो, ठीक है। बस आपको जो आप कर रहे हो उस पर बराबर आपको फोकस करने की ज़रूरत है, ठीक है। आपकी क्या इच्छा है, यूनिवर्स आपको यहाँ पर यही बताना है कि आपको सिर्फ अपनी डिज़ायर, आपकी जो मंशा, आपकी जो इच्छा, आपके जो सपने हैं ना, उस पर सिर्फ आपको उस पर फोकस यहाँ पर करने की ज़रूरत है। जब आप अपनी एनर्जी मतलब एक प्योरिटी के साथ, सच्चाई के साथ रखोगे ना उसको, तो आप देखोगे जो कुछ भी है ना आपका, वो उसका आउटकम बहुत पॉजिटिव आएगा, ठीक है। बस आपको करना क्या है, आप आप बिल्कुल भी ये मत सोचो कि कुछ मुझे अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है। बस यूनिवर्स आपके बस एक ही रिक्वेस्ट है, बस बैलेंस रखो, आप अपने आप को खुश रहो, इंजॉय यहाँ पर करो, किसी भी तरह से कोई डाउट आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब मैं क्या बोलूँ यहाँ पर, your third eye is open, see truth your what is it, follow your intuition. जो मैंने यहाँ पर बोला अभी कार्ड सेम वही निकल गए आपके लिए। आपको यहाँ पर यही बोल रहे, आपकी थर्ड आई, आपकी अंतरात्मा, आपकी सोल आपको बहुत ज़्यादा आपको हेल्प कर रही है, उसे सुनो, ठीक है। कहीं कुछ डाउट हो जाते तो बस अपने आप को पीस में रखने की ज़रूरत है, शांति में रखने की ज़रूरत है, ठीक है। और कुछ आपको अपने बारे में जानना है, सच्चाई क्या है, वो आपकी सोल आपको सब कुछ बताएगी, क्योंकि उसको सब पता है, ओके। तो अपने ऊपर डाउट मत करो आप, ठीक है। अपनी अंतरात्मा की सुनो।
मैजिक अब मैं अब मैं क्या बोलूँ, पूरी रीडिंग में यहाँ पर इसीलिए अर्जेंट यहाँ पर आया था आप सभी के लिए। पता है आपके लिए बार बार क्या विज़न आ रहा है? आप बहुत तगड़े मैनिफेस्टर हो, जो भी आप बैलेंस रह के, ठीक है, जितना ज़्यादा आप बैलेंस रहोगे, जो मैनिफेस्ट आप करना चाहते हो वो मैनिफेस्टेशन आपका काम करेगा, क्योंकि आपकी थर्ड आई ओपन है यहाँ पर, ठीक है, थर्ड आई ओपन है आपकी यहाँ पर, और थर्ड आई जिसकी ओपन होती है ना वो मैनिफेस्ट बहुत अच्छे से कर लेता है और वो बैलेंस रहता है, तो मैनिफेस्टेशन उसका यहाँ पर बोल रहे हैं आप कि बस आप अब बहुत एक मैजिशियन हो आप यहाँ पर, जो भी आपका सपना है ना, जो भी आपका गोल है, बस अपने आप को उस पर फोकस लगा के रखो और वो रियलिटी में कन्वर्ट होते हुए आपको नज़र आएगा, ठीक है। क्लियर मैसेज दे रहा है यूनिवर्स आपको, क्लियर मैसेज है यहाँ पर, ठीक है। मैं यहाँ thank you universe, thank you so much. बहुत जल्दी आप अपना कुछ अचीव यहाँ पर करने वाले हो। ओके ओटर, बस अपने आप को यहाँ पर ये टाइम ऐसा है यूनिवर्स आपको यहाँ पर ये बताने कि आपको बस पीस में रखना है, अपने आप को शांति में रखना है। गो विद द फ्लो, जैसे पानी बह रहा है, जैसे हवा बह रही है, जैसा समय चल रहा है, बस आपको पीस में रहना है, शांति में आप रहना है। बस अपने आप को लाइट में रखो, एक शांति और पीस की एनर्जी में अपने आप को रखने की ज़रूरत है, और खुला ओपन रखो आप अपने आप को, क्योंकि यूनिवर्स आपकी तरफ कुछ ऐसी एनर्जीज फ्लो कर रहा है और एक ऐसी एनर्जीज को आपको रिसीव यहाँ पर करने की ज़रूरत है जहाँ पर मतलब कोई आपकी कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए। यूनिवर्स जो दे रहा है उसे रिसीव करना है, बस आपको ओपन करो अपने आप को यहाँ पर, ठीक है। जितना ज़्यादा आप अपने आप को ओपन करोगे, मतलब जो भी यूनिवर्स दे रहा है उसे कबूल करोगे ना, आप देखोगे कि आप मतलब क्या अचीव यहाँ पर कर सकते हो। फ्री रखो, हर बर्डन से, हर सिचुएशन से अपने आप को फ्री रखने की ज़रूरत है, ठीक है। जहाँ पर आप यूनिवर्स की रणनीति में, उनकी प्लानिंग में आप, आप बांधा बन जाओगे ना, तो वहीं आप अपने खुद ब्लॉकेज बना लोगे। ओके, हेयर स्ट्रेंथ, बस यूनिवर्स आपसे यही प्रार्थना कर रहा है, यही बताना चाहता है आपको। अर्जेंट मैसेज आपका यही है कि स्ट्रेंथ बना कर रखो, आप अपनी मंजिल के, अपनी सक्सेस के बहुत नज़दीक हो, बहुत कुछ अचीव यहाँ पर करने वाले हो, ठीक है। आपको ये टाइम ऐसा है कि कुछ आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना, मुझे पास्ट की एनर्जी में बार-बार चले जाते हो आप डियर, मत करो ऐसा, वो गया, समय गया, बात गई, सब खत्म, ठीक है। तो स्ट्रेंथ बनाने की कोशिश करो, ये समय ऐसा है आपका आगे देखने का समय है, पीछे मत देखो। पीछे देखोगे तो क्या होगा, लो एनर्जी में जाओगे। अपने आप को बैलेंस करो और यूनिवर्स आपको बैलेंस यहाँ पर रखना है, ठीक है। अगर आप पीछे मुड़ोगे तो उससे आपको सावधान रहने के लिए यूनिवर्स बोल रहा है, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा ऐसा लगता है कि मुझे कुछ क्लियर नहीं है, तो पहली बात तो ये कि आप मेडिटेशन करो, ध्यान करो, ठीक है, थोड़ा सा सावधानी बरतो और उसके बाद जो भी आपको डिसीज़न लेना है, स्ट्रॉन्गली आपको डिसीज़न लेने के लिए भी यूनिवर्स बोल रहा है, ठीक है। क्योंकि इस टाइम पे आपको यूनिवर्स बोल रहा है कि क्लियर करना है, कुछ कुछ क्लियर करने के लिए आपको बोला जा रहा है और वो आप अपनी सिचुएशन से आप देख लीजिएगा कि क्या क्लियर करना है। डिसीज़न लेने के लिए यूनिवर्स बोल रहा है, क्या डिसीज़न लेना है वो आप अपनी सिचुएशन से देखना, ठीक है। डिसीज़न क्या लेना है, आपको पीछे ही पीछे की एनर्जी में रहना है कि आगे बढ़ना है। मुझे ऐसा लग रहा है एक जगह रुक गए हो आप। Okay okay dolphin, my god, universe आपको बार बार ये कह रहे हैं कि हम आपको बैलेंस करने में लगे हुए हैं और बच्चे आप हो कि हम्म, आपको बोला यही जा रहा है कि जितना ज़्यादा आप अपने आप को हील करोगे, ठीक है, जो भी अगर आपको कोई ऐसी ऐसी सिचुएशन आती है आपके सामने जो आपको रुकने पर या सोचने पर मजबूर कर देती है, तो अपने आप को हील करो, ठीक है। और अपने आप को मतलब एक जिधर जिधर आपका गो विद द फ्लो, मतलब यहाँ पर वही है, जिधर जा रहे हैं ना, जैसे पानी बहता रहता है, बहता रहता है, उसी तरह से आपको उसको कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है। और बहुत मुझे मैसेज आया कि बहुत इमोशनल हो रहे हो शायद आप, ठीक है। तो जितना ज़्यादा आप अपने आप को बैलेंस करोगे, आपको हीलिंग की ज़रूरत है यहाँ पर, ठीक है। तो थोड़ा सा अपने आप को हीलिंग लो, रुको, सुनो और अपनी बुद्धि, अपने ज्ञान से आपको कुछ डिसीज़न लेने के लिए बोल रहा है यूनिवर्स। ये टाइम ऐसा है आपका कि आपको अपने ज्ञान से, अपनी बुद्धि से आपको करने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। हील करो, अपनी बुद्धि से जुड़ो, अपने ज्ञान से, अपनी नॉलेज से आपको कुछ डिसीजन लेने।
Okay, pile number, sorry <laughs> pile नहीं, तो मैं इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and bye.